गायत्री लहरी।
अमन्दानन्देनामरवरगृहे वासनिरतां नरं गायन्तं या भुवि भवभयात्त्रायत इह। सुरेशैः सम्पूज्यां मुनिगणनुतां तां सुखकरीं नमामो गायत्रीं निखिलमनुजाघौघशमनीम्।
अर्थ, आनंद पूर्वक देवलोक में निवास करने वाली, अपने भक्त की सांसारिक भयों से रक्षा करने वाली, देवताओं द्वारा पूजित प्राणी मात्र के पापों का विनाश करने वाली gayatri mata को हम भक्ति पूर्वक प्रणाम करते हैं।
अवामा संयुक्तं सकलमनुजैर्जाप्यमभितो ह्यपायात् पायाद्भूरथ भुवि भुवः स्वः पदमिति। पदं तन्मे पादाववतु सवितुश्चैव जघने। वरेण्यं श्रोणिं मे सततमवतान्नाभिमपि च। पदं भर्गो देवस्य मम हृदयं धीमहि तथा। गलं पायान्नित्यं धिय इह पदं चैव रसनां। तथा नेत्रे यो व्यादलकमवतान्नः पदमिति। शिरोदेशं पायान् मम तु परितश्चान्तिमपदम्।
अर्थ, ओंकार और अनुस्वार से युक्त प्रत्येक प्राणी द्वारा अपने योग्य ओम भूर्भुवः स्वः ये पद संपूर्ण पापों से मेरी रक्षा करें तथा तत्पद पैरों की, सवितो जांघों की, वरेण्यम कटी की, भर्गोपद नाभि की, दिवस्य पद हृदय की, धीमहि गले की, धियः जिह्वा की, यह नयनों की और नह ललाट की एवं अंतिम पद प्रचोदयात मेरे सिर की सर्व प्रकार से रक्षा करे।
इन दोनों श्लोकों में पूरा गायत्री मंत्र है और उसके द्वारा अपने सर्वांग संरक्षण की प्रार्थना की गई है। इसे युग्मक कहते हैं।
अये दिव्ये देवी त्रिदशनिवहैर्वन्दितपदे न शेकुस्त्वां स्तोतुं भगवति महान्तोऽपि मुनयः। कथङ्कारं तर्हि स्तुतिततिरियं मे शुभतरा। तथा पूर्णा भूयात् त्रुटिपर्युता भावरहिता।
अर्थ, हे देवताओं द्वारा पूजनीय चरणों वाली gayatri mata, तेरी स्तुति करने में बड़े बड़े मुनि भी समर्थ नहीं हैं। तब मेरी यह दोषों से युक्त तथा भाव से रहित स्तुति उपयुक्त कैसे हो सकती है? तथापि मैं स्तुति करता हूँ, सो स्वीकृत करें।
भजन्तं निर्व्याजं तव सुखदमन्त्रं विजयिनं जनं यावज्जीवं जपति जननि त्वं सुखयसि। न वा कामं काचित् कलुषकणिकापि स्पृशति तं। ससारं संसारं सरति सहसा तस्य सततम्।
हे माता, तेरे सुखद और विजयी मंत्र को जो जन जपता है उसको तुम सुखी बनाती हो और उसका पाप की कणिका स्पर्श नहीं कर सकती एवं उसका सांसारिक वातावरण आनंद युक्त हो जाता है।
दधानां ह्याधानं सितकुवलयास्फालनरुचां स्वयं विभ्राजन्तीं त्रिभुवनजनाह्लादनकरीम् अलं चालं चालं मम चकितचित्तं सुचपलं चलच्चन्द्रास्ये तवद्वदनरुचमाचामय चिरम्।
हे चंचल चंद्र के समान मुख वाली, श्वेत कमल की कमनीय कांति समूह को धारण करने वाली, संसार के प्राणियों को सुख देने वाली दांतों की ज्योति का मेरे चलायमान चंचल चित्त को शीघ्र पान कराओ।
ललामे भाले ते बहुतरमणिनिभां विशालेति विमले कलाचञ्चान्द्री रुचिरतिलकावेन्दुकलया नितान्तं गोमाया निबिडतमसो नाशव्यसना तमो मे गाढं हि हृदयसदनस्थं ग्लपयतु।
हे भगवती, आपके विशाल भाल पटल पर जो चंद्रमा की कला अथवा चंद्राकार तिलक शोभायमान हो रहा है, उसकी कांति जो भूतल के अंधकार का नाश करने वाली है, वो मेरे हृदय सदन के अंधकार को दूर करे।
अये मातः किन्ते चरणशरणं संश्रयवतां जनानामन्तस्थो वृजिनहुतभुक् प्रज्वलति यः तदस्याशु सम्यक् प्रशमनहितायैव विधृतम्। करे पात्रं पुण्यं सलिलभरितं काष्ठरचितम्।
हे माता गायत्री, आपके चरणों की शरण ग्रहण करने वाले प्राणियों के हृदय में पाप रूपी जो आग लगी है, उसको शीघ्र शांत करने के लिए आपने अपने कर कमल में जलपूरित काष्ठ निर्मित कमंडलू धारण किया है क्या?
अथाहो स्विन्मातः सरिदधिपतेः सारमखिलं सुधारूपं कूपं लघुतरमनुपमकलयति। स्वभक्तेभ्यो नित्यं वितरसि जनोद्धारिणि शुभे। विहीने दीने मय्यपि कृपया किञ्चित् करुणया।
अथवा हे माता, समुद्र के सारभूत अमृत को ही अपने कमंडलू रूपी छोटे से कूप में भरकर अपने प्रिय भक्तों को वितरित करती हो। हे प्राणी मात्र के उद्धार करने वाली शुभे, दीनहीन मुझ पर भी कुछ कृपा कीजिए।
सदैव त्वत्पाणौ विधृतमरविन्दमद्युतिकरं त्विदं दर्शं दर्शं रविशशिसमं नेत्रयुगलं विचिन्त्य स्वां वृत्तिं भ्रमविषमजालेऽस्ति पतितो मिदं मन्ये नो चेत् कथमिति भवेदर्धविकचमो।
हे माता, तुम्हारे हाथ में जो कमल शोभायमान हो रहा है वो आपके सूर्य और चंद्र के समान नेत्र युगल को देखकर भ्रम में पड़ गया है और अपनी वृत्ति का विचार कर सूर्योदय समझ खिलना चाहता है और चंद्रमा को देखकर मुकुलित होना चाहता है। ऐसा मैं मानता हूँ, नहीं तो वो कमल दिन रात अधखिला क्यों रहता है?
स्वयं मातः किं वा त्वमसि जलजानामपि खनिर्यतस्ते सर्वाङ्गं कमलमयमेवास्ति किमु नो। तथा भीत्या तस्मात् शरणमुपयातः कमलराट् प्रयुञ्जानो श्रान्तं भवति तदिहैवासनविधौ।
अथवा हे माता, तुम स्वयं कमलों की खान हो क्या? क्योंकि आपका संपूर्ण अंग ही क्या कमलमय नहीं है? अतएव जो कमलों का राजा है वो आपके शरण में डर कर आया है और वही निरंतर आपके आसन के प्रयोग में आता है।
दिवौकोभिर्वन्दे विकसितसरोजाक्षि सुखदे कृपादृष्टेर्वृष्टिः सुनिपतति तस्योपरि तव। तदीया वाञ्छा किं द्रुतमनुविधेयास्ति सकला। अतो मन्तोस्तन्तून् मम सपदि छित्त्वाम्ब सुखयः।
हे देवताओं द्वारा पूजनीय विकसित कमल के समान नेत्र वाली सुखदायिनी, आपकी कृपा दृष्टि की वर्षा जिस पर होती है उसकी संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण कर देती हो। अतएव मेरे भी अपराध शूलों का छेदन कर सुख प्रदान करो।
करेक्षाणां माला प्रविलसति या तेति विमले किमर्थं सा कान् वा गणयसि जनान् भक्तिनिरतान्।
जपन्ती कं मन्त्रं प्रशमयसि दुःखं जनिजुषा। मयेका वा वाञ्छा तव वरिवृत्ति त्वत्र वरदे।
हे माता, तेरे एक हाथ में जो अक्षमाला विराजित है वो किस लिए है? किन भक्तों को उसके द्वारा गिनती हो अथवा किस मंत्र को जप कर प्राणियों के दुखों का शमन करती हो? हे वरदायिनी, अथवा और मंत्र जप कर क्या करना चाहती हो?
न मन्ये धन्येऽहं त्ववितथामिदं लोकगदितं। ममात्रोक्तिर्मत्वा कमलमिव फुल्लं तव करं विजृम्भा संयुक्त द्युतिमयमिदं कोकनदमी। त्यक्षरं जानानेयं मधुकरततिः संविलसति।
हे धन्य, ये जो लोकोक्ति ऊपर कही गई है इसे मैं तो उपयुक्त नहीं मानता। इस विषय में मेरी उक्ति ही युक्त है कि आपके हाथों को विकसित कमल मानकर ये भ्रमरों की पंक्ति मंडरा रही है।
महामोहाम्भोधौ मम निपतिता जीवनतरिर्निरालम्बा दोला चलितदुरवस्थामधिगता। जलावर्तव्यालो ग्रसितुमभितो वाञ्छति च ताम्। करालम्बं दत्त्वा भगवति द्रुतं तारय शिवे।
हे भगवती, कल्याणमयी इस संसार रूपी विशाल समुद्र में मेरी जीवन नौका पड़ी हुई है और वह बिना सहायता के बुरी अवस्था को प्राप्त हो गई है। उसको भंवर रूपी सर्प डंसने की इच्छा कर रहा है। अतएव हे माता, उसे शीघ्र तिराओ तथा अपने कर कमल का सहारा दो।
दधानासे त्वं यत् स्ववपुषि पयोधारियुगलो मिति श्रुत्वा लोकैर्मम मनसि चिन्ता समभवत्। कथं स्यात् सा तस्मादलकलतिका मस्तकभुवि। शिरोद्यां ह्यद्येव जलदपटली खेलति किल।
हे माता, आप दो पयोधरों को धारण करती हो। ऐसा लोगों के द्वारा सुनकर मेरे मन में चिंता उत्पन्न हुई कि ये मस्तक रूपी भूमि पर केश पाशमयी लता कैसी हो सकती है। ये तो निश्चय ही मस्तका आकाश पर मेघ मंडली क्रीड़ा कर रही है।
तथा तत्रैवोपस्थितिमपि निशीथिन्यधिपते। प्रपश्यामि श्यामे सह सहचरैस्तारकगणैः अहोरात्रः क्रीडा परवशमितास्तेऽपि चकिताश्चिरं चिक्रीडन्ते तदपि महदाश्चर्यचरितम्।
तथा साथ ही हे माता, उस समस्त आकाश में चंद्र को अपने सहचर तारागणों के साथ ही मैं देख रहा हूँ। रात दिन क्रीड़ा में रत होकर आश्चर्ययुक्त क्रीड़ा नित्य करते ही रहते हैं। ये भी आश्चर्यमय चरित्र है, क्योंकि सूर्योदय होने पर दिन में चंद्र तारे अदृश्य हो जाते हैं, किंतु यहाँ नहीं होते।
यदाहुस्तं मुक्ता पटलजटितं रत्नमुकुटं न धत्ते तेषां सा वचनरचना साधुपदवीं। निशैषा केशास्तु न हि विगतवेषा ध्रुवमिति प्रसन्नाध्यासन्ना विधुपरिषदेशा विलसति।
कुछ लोगों का कहना है कि ये तो अनेक मणि माणिक्यों में जड़ा हुआ मुकुट है, किंतु मेरी सम्मति से ये बात उनकी ठीक नहीं जंचती। ये तो निशा ही है, विगत वेश केश नहीं है। ऐसा निश्चय करके ही ये प्रसन्नता पूर्वक चंद्रमा की सभा शोभित हो रही है।
त्रिबीजे हे देवी त्रिप्रणवसहिते त्र्यक्षरयुते त्रिमात्रा राजन्ते भुवनविभवे ह्योमिति पदे। त्रिकालं संसेव्ये त्रिगुणवति च त्रिस्वरमयी। त्रिलोके सह्य पूज्ये त्रिभुवनभयात्त्राहि सततम्।
हे तीन बीज वाली, तीन ओंकार युक्त मंत्र वाली, तीन अक्षर वाली, ओम इस एकमात्र सारभूत मंत्र में तीन मात्रा शोभित है। हे तीनों काल में सेवनीय, तीन गुण वाली, तीन स्वर वाली, तीन लोक के ईश देवताओं द्वारा पूजनीय माता, हमारी सांसारिक भय से रक्षा करो।
न चन्द्रो नैवेमे नभसि वितता तारकगणा त्विषां राशिरम्या तव चरणयोरम्बुनिचये। पतित्वा कल्लोलैः सह परिचयाद्विस्तृतिमिता प्रभासैवानन्ता गगनमुकुरे दीव्यति सदा।
आकाश में ये चंद्रमा और तारागण नहीं हैं, किंतु आपके चरणों की छाया जल में गिरकर तरंगों के साथ परिचय होने से विस्तार को प्राप्त हो गई और वही आभा आकाश रूपी कांच में देदीप्यमान हो रही है।
त्वमेव ब्रह्माणि त्वमसि कमला त्वं नगसुता त्रिसन्ध्यं सेवन्ते चरणयुगलं ये तव जनाः। जगज्जाले तेषां निपतितजनानामिह शुभे समुद्धारार्थं किं मतिमतिमतिस्ते न भवति।
तू ही ब्रह्माणी, कमला एवं रुद्राणी है। तीनों काल में जो आपके चरण की सेवा करते हैं, उन जगजाल में फंसे हुए प्राणियों के उद्धार के लिए हे मतिमती, आपकी मति नहीं होती है क्या? अर्थात अवश्य होती है।
अनेकैः पापौघैर्लोलितवपुषं शोकसहितं लुठन्तं दीनं मां विमलपदयोरेणुषु तव गलद्बाष्पं शश्वत् जननि सहसाश्वासनवचो ब्रुवाणोत्तिष्ठ त्वम् अमृतकणिका कां पास्यसि कदा।
अनेक पापों के समुदाय से जर्जर शरीर वाले शोकयुक्त मुझ दीन को आपके पांवों की धूल में लौटते हुए अश्रुपूर्ण नेत्र वाले मुझ पापी को आश्वासन के वचन कहती हुई, हे बेटा उठ, ऐसे वचनों के अमृत कण का कब पान कराओगी?
न वा मादृक् पापी न हि तव समा पापहरणी। न दुर्बुद्धिर्मादृक् न च तव समाधिवितरिणी। न मादृग्गर्विष्ठो न हि तव समा गर्वहरणी। हृदि स्मृत्वा ह्येवं मामयि कुरु यथेच्छा तव यथा।
मेरे जैसा पापी नहीं और आप जैसी पाप हरणी नहीं, मेरे जैसा मूर्ख नहीं और आप जैसी बुद्धिदायिनी नहीं, मेरे जैसा अभिमानी नहीं और आप जैसी गर्वहारिणी नहीं। अतएव हे माता, यह सब विचार कर चाहे जैसा करो।
दरीधरति स्वान्ते क्षरवर चतुर्विंशतिमितं त्वदन्तर्मन्त्रं यत्त्वयि निहितचेतो हि मनुजः। समन्ताद्भास्वन्तं भवति भुवि सञ्जीवनवनं। भवाम्भोधेः पारं व्रजति स नितान्तमसुखयुतः।
जो मनुष्य आपके 24 अक्षर वाले मंत्र को हृदय में धारण करता है वो सुखी है। वो संसार समुद्र से पार हो जाता है और उसका जीवन वन हरा भरा हो जाता है।
भगवति लहरीयं रुद्रदेवप्रणीता तव चरणसरोजे स्थाप्यते भक्तिभावैः। कुमतितिमिरपङ्कस्याङ्कमग्नं सशङ्कम्। अयि खलु कुरु दत्त्वा वीतशङ्कं स्वमङ्कम्।
हे भगवती, ये लहरी रुद्रदेव द्वारा रचित तेरे चरण कमलों में स्थापित की जाती है। कुमति रूपी अंधकार के कीचड़ की गोद में मग्न शंकित मुझको अपनी गोद की शरण दे निर्भय करिए।
इति श्री रुद्रदेव विरचित गायत्री लहरी समाप्ता।
हमारे YouTube channel Shantikunj video Gayatri Pariwar को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि gayatri pariwar की विभिन्न गतिविधियों की जानकारी आपको मिलती रहे।